हेलो एवरीवन, आज जो हम चैप्टर कर रहे हैं वह है रोजगार संवृद्धि, अनौपचारीकरण और अन्य मुद्दे। आज इस चैप्टर को हम संक्षिप्त में पढ़ेंगे। इसके मुख्य चीज़ें हम आज इस चैप्टर में पढ़ेंगे। रोजगार जो होता है उसके बारे में पढ़ेंगे कि किस तरह के कार्य हमारे यहाँ पाए जाते हैं, बेरोजगारी का स्वरूप क्या है, यानी किस तरह की बेरोजगारी हमारे देश में पाई जाती है और किस तरह से रोजगार उत्पन्न करने के कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं या चलाए जाने चाहिए। आप सभी को पता है कि हमारे समाज में लोग तरह तरह के कार्य करते हैं अपना जीवन चलाने के लिए, अपनी आजीविका कमाने के लिए लोग तरह तरह के काम कर किया करते हैं। तो इसमें आप देखोगे कि कुछ लोग खेती करते हैं, कुछ कारखानों में काम करते हैं, कुछ लोग अन्य प्रकार के भी काम करते हैं, कोई ऑफिस में जाता है, कुछ व्यक्ति घर पर भी काम किया करते हैं। घर पर होने वाले कामों में बुनाई है, फीते बनाना, ये सब काम जो है किए जाते हैं। कुछ महिलाएं भी घरों में काम करती हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, इधर आपको दिखाई दे जाएगा, ये आप यहाँ देखिए महिलाएं यहाँ पर काम कर रही हैं। और इसमें अगर बात हम करें टेक्नोलॉजी की, तो टेक्नोलॉजी जो है इससे काफ़ी चेंज आ गया है। प्रौद्योगिकी किसे कहते हैं? टेक्नोलॉजी को कहते हैं। और हमारी टेक्निक में काफ़ी चेंज आ चुका है, काम करने के टेक्निक्स बदल चुकी हैं और यही कारण है कि हमारा औद्योगिक उत्पादन जो है वो संभव हो पाया है। औद्योगिक उत्पादन किससे संभव हो पाया है? टेक्नोलॉजी चेंज होने से औद्योगिक उत्पादन संभव हो पाया है। बात ये आती है कि हम काम क्यों करते हैं, व्यक्ति कार्य क्यों करता है। लोग आजीविका के लिए कार्य करते हैं। कुछ लोगों को उत्तराधिकार के माध्यम से भी काम मिल जाते हैं, जैसे जो सुनार का काम करने वाले हैं वो सुनार का कार्य करेंगे, या जिस जो उनके खानदान में जो कार्य चला आ रहा है वही कार्य वो किया करते हैं। इसे क्या बोलते हैं? उत्तराधिकार का नियम बोलते हैं। कार्य का उत्तराधिकार का नियम इसे कहा जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप देखिए रोजगार है क्या, कि रोजगार क्या है, श्रमिक कौन होता है। जब एक किसान खेत में काम करता है तो वह खाद्यान्न और उद्योग के लिए कच्चे माल का उत्पादन करता है। यानी कि हम जब जैसे कृषि कर रहे हैं, खेती कर रहे हैं, तो उसमें जो भी हमारी उपज होगी, जैसे मान लीजिए हमने गेहूं उगाया तो वो आटे की फैक्ट्री में चला जाएगा, आटा बनाने के लिए चला जाएगा। तो आटा बनाने के लिए जिस फैक्ट्री में जाएगा वहाँ पर यह कच्चे माल का कार्य करेगा, रॉ मटेरियल का काम करेगा। कपास कपड़े के कारखानों में चली जाएगी तो वहाँ पर कपास क्या है, कपास किसे कहेंगे? कपास कहेंगे कच्चा माल। जब कपड़े के कारखाने के लिए वो क्या होगा? कच्चा माल होगा। उसके बाद अलग अलग तरह के जो हमारे यहाँ कारखाने होते हैं, सभी के लिए अलग अलग कच्चा माल होता है। आपको पता भी होगा कि जब किसी देश में, यानी जैसे इंडिया हमारा देश है, तो उसमें एक ईयर में जो वस्तुएं उत्पादित होती हैं, जितनी भी सामान बनता है या जितनी भी सर्विसेज बनती हैं, यदि उसका कुल मौद्रिक मूल्य हम जोड़ दें तो उसे क्या कहते हैं? मौद्रिक मूल्य यानी मनी में जो उसका मूल्य है उसे हम जोड़ दें तो वह सकल घरेलू उत्पाद कहा जाता है, उसे सकल घरेलू उत्पाद कहा जाता है, यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट उसे कहा जाता है, जीडीपी उसे हम कहते हैं शॉर्ट में। हमें निर्यात के लिए मूल्य प्राप्त होता है और आयात का मूल्य देना होता है, यानी कि जब हम एक्सपोर्ट कोई वस्तु करते हैं तो उसे, उससे हमें मिलता है मूल्य, पैसे मिलते हैं, और आयात इंपोर्ट करते हैं तो हमें पैसे देने होते हैं। और ये दोनों का जो अंतर होता है, इसमें जो धनात्मक भी हो सकता है, ये पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है, ये इसमें यहाँ पर बताया गया है। उसके बाद आप देखिए, सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी जीडीपी में योगदान देने वाली सभी आर्थिक क्रियाएं जो हैं, जो भी कार्य जो होते हैं हमारी जीडीपी में जिनका योगदान होता है, जिनका कंट्रीब्यूशन होता है, उसे हम आर्थिक क्रियाएं कहते हैं। आर्थिक क्रिया कौन करता है? श्रमिक भी करता है, एंटरप्रेन्योर्स भी करते हैं, लैंड ओनर्स भी करते हैं और सर्विस करने वाले लोग भी करते हैं। ये सारी क्या होती हैं? जीडीपी के लिए कार्य किए जाते हैं, आर्थिक क्रियाएं इसे कहा जाता है। भारत में अगर रोजगार की बात करें तो यहाँ की प्रकृति जो है बहुमुखी है। बहुमुखी यानी कई तरह के रोजगार हमारे यहाँ पाए जाते हैं। कुछ लोग तो वर्ष में कुछ महीने ही रोजगार पाते हैं, यानी आ, साल के कुछ मंथ्स में जो वो है उन्हें रोजगार मिलता है और कुछ मंथ्स में वो बेरोजगार रहते हैं। और देखिए यहाँ पर हम बात करें आर्थिक कार्यों में लगे होते हैं, जैसे कुछ लोगों को तो काम मिल गया या कुछ को नहीं मिला। आप विभिन्न आर्थिक कार्यों में लगे हुए व्यक्तियों की संख्याएं जानने को उत्सुक होंगे। तो यहाँ पर हम बात करें इसकी, तो यहाँ पर देखिए 2011-12 में भारत की कुल श्रम शक्ति का आकार लगभग 473 मिलियन आका गया था। यहाँ पर आप ये सारे डेटा देख सकते हो। श्रम बल में लगभग 70% पुरुष हैं, बाकी महिलाएं हैं। और ग्रामीण क्षेत्र की बात करें तो महिला श्रमिक कुल श्रम बल का एक तिहाई है और शहरों में जो है वो केवल 20% महिलाएं ही श्रम बल में भागीदार पाई गई। यानी कि शहरी जो क्षेत्र है वहाँ पर 80% पुरुष और 20% महिलाएं श्रम में भागीदार पाई गई हैं, यानी कार्य करती हैं, वो श्रमिक के रूप में कार्य करती हैं। महिलाएं खाना बनाने का, पानी लाने का, ईंधन आदि बीनने का कार्य के करने के साथ साथ खेतों में भी उन्हें कार्य करना होता है। कई बार क्या होता है, मजदूरी जो है उन्हें नकद के रूप में नहीं मिलती है, बल्कि वस्तुओं के रूप में उन्हें मजदूरी मिलती है। लोगों की रोजगार में भागीदारी की बात करें तो श्रमिक जनसंख्या अनुपात, जिसका प्रयोग देश में रोजगार की स्थिति के विश्लेषण के लिए सूचक के रूप में किया जाता है। यानी कि देखो, श्रमिक और जनसंख्या का अनुपात जो होता है, यानी हमारे यहाँ कुल कितनी जनसंख्या है उसमें कितने हमारे श्रमिक हैं, ये होता है दोनों का अनुपात। यदि एक यह अनुपात अधिक है तो इसका तात्पर्य है कि जनता की काम में भागीदारी अधिक होगी, और कम है तो इसका मतलब आर्थिक क्रियाओं में संलग्नता नहीं पाई जाती है। यहाँ पर आप देखिए, ये आपको 2011-12 की टेबल दिख जाएगी, जिसमें संपूर्ण लोग जो हैं कार्यकर्ता जनसंख्या का अनुपात यहाँ पर पूरा इतना है, यानी सौ पर चौवन लोग काम चौवन पॉइंट चार लोग काम कर रहे हैं। फिर ग्रामीण क्षेत्रों में ये है और शहरी क्षेत्रों में ये है। इसमें पुरुष और स्त्री का दोनों का अंतर बताया है यहाँ पर आप टेबल में देखिए, और संपूर्ण यहाँ पर संपूर्ण की जो है जानकारी आपको दी गई है। उसके बाद हमने आपने जनसंख्या शब्द का अर्थ तो पता ही होगा आपको, जनसंख्या पॉपुलेशन को कहा जाता है और इसका अभिप्राय किसी क्षेत्र विशेष में किसी समय विशेष पर, यानी एक समय निश्चित कर दिया जाता है, जैसे सन दो हज़ार दस ग्यारह या दस से लेकर बीस के दौरान इतनी जनसंख्या थी, तो वो एक क्षेत्र विशेष में और जनसंख्या का समय जो है वो निश्चित कर दिया जाता है, उसमें लोगों को गिना जाता है जिसे जनसंख्या कहते हैं। और श्रमिकों की संख्या जो है को देश की जनसंख्या से भाग करके उसे सौ से गुणा कर देंगे तो हमें श्रमिक जनसंख्या का अनुपात मिल जाएगा, जैसा कि हमने अभी टेबल में पीछे देखा था। तो हमने वहाँ पर देखा किस प्रकार से आ, अभी देखिए भारत में प्रत्येक सौ व्यक्तियों में से लगभग थर्टी नाइन श्रमिक हैं और शहरी क्षेत्रों में यह अनुपात छत्तीस है, जबकि भारत ग्रामीण भारत जो है उसमें यह अनुपात लगभग चालीस है। ऐसा अंतर क्यों है? क्यों है ये अंतर? क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में उच्च आय के अवसर सीमित है, यानी कम है, वहाँ पर अधिक इनकम नहीं पाई जाती है, इसलिए ज़्यादा लोग कार्य करते हैं और यही कारण है कि गांव में अनुपात ज़्यादा है, रेशियो ज़्यादा है काम करने का, और शहरों में कम है क्योंकि वहाँ पर आय के अधिक अवसर मिल जाते हैं, लोगों को काम करने ज़्यादा इनकम मिल जाती है, इसलिए वहाँ पर श्रमिक वर्ग में का अनुपात कम पाया जाता है, रेशियो कम पाया जाता है हमारे देश की जनसंख्या की यदि हम बात करें तो।
अगर हम, जैसा कि हम जानते भी हैं कि महिलाओं के द्वारा परिवार के लिए कार्य किए जाते हैं आर्थिक, लेकिन उनका कार्य जो है आर्थिक या उत्पादन कार्य नहीं माना जाता है, उन्हें शामिल नहीं किया जाता है। वो जो घर में कार्य करती हैं उसे हम देश के जीडीपी में शामिल नहीं करते हैं और उन्हें भुगतान भी नहीं किया जाता है। खेतों में काफ़ी सारी महिलाएँ काम करती हैं जिन्हें पैसे नहीं दिए जाते हैं बदले में। ऐसा इसलिए है क्योंकि वे परिवार के लिए कार्य करते हैं और परिवार के लिए जो कार्य किया जाता है, पारिवारिक प्रेम के लिए जो कार्य किया जाता है उसे जीडीपी में शामिल नहीं किया किया, किया जाता है। क्या आपको नहीं लगता है, देखिए, क्या आपको नहीं लगता कि उनकी जन उनकी संख्या भी महिला श्रमिकों में सम्मिलित की जानी चाहिए? क्या आप ऐसा सोचते हैं? तो ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर आप बताना कि क्या महिलाओं की जो घर के कार्यों में उनकी भागीदारी जो है उसे हम शामिल करें या नहीं करें। अभी देखिए एक और चीज़ आ रही है, स्वनियोजित तथा भाड़े के श्रमिक। क्या जो ऐसी चीज़ है, दो तरह के श्रमिक यहाँ पर बताए गए हैं। एक तो हम खुद के कार्य के लिए जो करते हैं उसे स्वनियोजित कहा है, और जो हम बाहर से किराए पर या रेंट पर जो श्रमिक भाड़े पर जो लाते हैं उसे भाड़े के श्रमिक कहा जाता है। भारत में आधा श्रम बल जो है अनियत मजदूरी वाले श्रमिक जो है उसके अंतर्गत आता है। अनियत जो मजदूरी है उसमें बात करें तो हम ये कह सकते हैं कि रोजगार की गुणवत्ता के आधार पर हम भारत की इस अनियत मजदूरी वाले श्रमिकों को कर सकते हैं। भारत में श्रम शक्ति 35% है और ऐसे ही मजदूर अन्य लोगों के खेतों में अनियत रूप से कार्य करते हैं, अनियमित रूप से कार्य करते हैं और कोई भी जो खेत हैं उनमें भी वो कार्य करते हैं। किसी श्रमिक या व्यक्ति को जब नियमित रूप से काम मिलता है, पूरे साल कार्य मिलता है, तो उसे हम कहते हैं नियमित वेतन भोगी कर्मचारी, यानी उसे पूरे साल जो है काम मिलेगा। अभी आप यहाँ देखिए, जो ये वाला चित्र है यहाँ 7.1 में, हाँ, इसमें यहाँ आप देखो ये जो है रोजगार स्त्री पुरुष वर्णा वर्णानुसार वितरण किया गया है। यहाँ पर पुरुष श्रमिक दिखाए हैं और महिला श्रमिकों का वितरण दिखाया है। यहाँ पर आप देखिए पढ़े लिखे लोग जो हैं और जो दूसरा वर्ग है मजदूर वर्ग है और कुछ विक्रेता वर्ग है उसका वर्णन यहाँ पर किया गया है। यहाँ पर ये वाला जो सेक्शन है यहाँ पर स्वयं कार्यरत हैं कुछ लोग और नियमित वेतन भोगी कर्मचारी जो है यहाँ पर दिखाए गए हैं, जो जैसे तेरह परसेंट महिलाओं में दिखाई दे रहा है। और आकस्मिक पारिश्रमिक जो मिलता है, जिन्हें कभी-कभी काम मिलता है, वो महिला वर्ग में आप देखो यहाँ पर इकतीस परसेंट आपको दिख जाएगा। तो ये जो है रोजगार का वर्णन वर्गानुसार वितरण किया गया है, किस किस वर्ग में वो कार्य करते हैं।
यहाँ पर आप फिर देखिए कि फर्म, कारखाने और कार्यालयों में रोजगार। देश के आर्थिक विकास क्रम में श्रम शक्ति का कृषि और अन्य संबंधित क्रियाकलापों से उद्योगों और सेवाओं की ओर प्रवाह होता है। यदि हम बात करें हमारे देश की डेवलपमेंट की, आर्थिक विकास यानी डेवलपमेंट की, तो जो जितना विकसित देश होता जाएगा उतना ही कृषि से वो दूर होता जाएगा, यानी कि सर्विसेज की ओर उसका प्रवाह होगा या वो फ्लो हो जाए हो जाएगा। जहाँ विकसित जो देश होते हैं वहाँ पर सेवाओं का योगदान ज़्यादा होता है जीडीपी में। यही कारण है कि जैसे जैसे आर्थिक विकास हमारा होता जाता है तो हम आ, सेवाओं की ओर चलते जाते हैं, यानी सेवाओं का क्षेत्र में योगदान ज़्यादा होता है जीडीपी में प्रतिशत के रूप में। उसके बाद देखिए आर्थिक क्रियाओं को आठ वर्ग में विभाजित किया जाता है। सबसे पहला है कृषि, फिर आता है खनन, यानी कि जो खान में उत्खनन होता है वो, फिर आता है विनिर्माण, यानी किसी वस्तु का निर्माण करना, विद्युत, निर्माण कार्य, वाणिज्य, परिवहन, सेवाएं। ये सभी जो है अलग अलग प्रकार की आर्थिक क्रियाएं होती हैं या औद्योगिक वर्ग जो है उसमें बांटा जा सकता है। तीन प्रमुख वर्गों में फिर हम इसे बांट सकते हैं। इसमें पहला होता है प्राथमिक क्षेत्र, हाँ प्राइमरी सेक्टर, दूसरा सेकेंडरी सेक्टर और टर्शरी सेक्टर। इसमें प्राथमिक क्षेत्र होता है जिसमें कृषि आदि आती हैं, द्वितीयक जो क्षेत्र है उसमें विनिर्माण क्षेत्र आते हैं और तीसरा क्षेत्र होता है सेवा का, यानी किसी जॉब वगैरह में जो काम करते हैं उसे टर्शरी सेक्टर कहा जाता है। यहाँ पर आप टेबल देखिए, टेबल में आपको दिखाई देगा, टेबल में आप देखिए औद्योगिक वर्ग है, औद्योगिक वर्ग दिखेगा आपको, इसमें प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शरी सेक्टर। फिर यहाँ पर निवास स्थान अलग-अलग बांट करके दिखाए गए हैं, ग्रामीण और शहरी क्षेत्र, उसमें भी यहाँ पर पुरुष और महिला दो में बांटा गया है और कुल करके यहाँ पर दिखाया गया है। संवर्धी और परिवर्तनशील रोजगार संरचना, इसमें क्या है कि दो विकास के सूचक होते हैं, रोजगार संवर्धी और सकल घरेलू उत्पाद। पचास वर्षों से जो हमारा विकास जो देश का चल रहा है और इसका उद्देश्य क्या होता है, राष्ट्रीय उत्पाद और रोजगार में वृद्धि करना, यानी कि लोगों को ज़्यादा रोजगार मिले और जीडीपी भी हमारी बढ़े। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यदि हमारा बढ़ रहा है, उत्पादन बढ़ रहा है, सेवाएं बढ़ रही हैं, तो हमारे देश का क्या होगा, वो विकास का सूचक होता है, हमारे देश के विकास का सूचक होता है। ज़्यादा लोगों को काम मिलेगा, ज़्यादा लोगों को आय मिलेगी, ज़्यादा वस्तुओं का उत्पादन होगा, तो निश्चित रूप से ही देश का विकास भी होगा। भारतीय श्रम बल का अनौपचारीकरण, यहाँ पर आप सेवन पॉइंट सेवन जो पॉइंट है इसे देखिए कि जो पहले हमने बात करी उसमें श्रम बल में अनियमित श्रमिकों का अनुपात बढ़ रहा है, यानी कभी-कभी काम जिनको मिलता है, अनियमित श्रमिक जो है उन्हें उनका रेशो बढ़ता जा रहा है और ये चीज़ जो है वो सही नहीं है। इसके स्थान पर जो नियमित लोगों को काम मिल रहा है वो ज़्यादा अच्छा होता है। आपको जानकारी होनी चाहिए कि भारत के सकल श्रम बल के बहुत छोटे वर्ग को नियमित आय मिल रही है, यानी बहुत ही कम लोगों को डेली इनकम्स मिल रही हैं और ऐसा जो है ठीक किया जाना चाहिए। इसके लिए श्रम कानूनों के द्वारा सरकार को ऐसा करना चाहिए, कोई उनके अधिकारों की रक्षा करनी चाहिए और ऐसे कुछ कानून बनाए भी गए हैं। और यही वर्ग अपने श्रमिक संघों, संघ जो होता है, यूनियंस होती हैं, उसको बना करके एक अच्छे जो मजदूरी है और उन्हें अच्छी सामाजिक सुरक्षा के लिए सौदेबाजी भी ऐसे लोग करते हैं जो यूनियन वगैरह बन जाते हैं वो। तो ये जो है कौन लोग होते हैं जो यूनियन बनाते हैं, तो यहाँ पर आप देखिए औपचारिक और अनौपचारिक वर्ग में हमने देखा था दो चीज़ों में बटा हुआ है, यानी इस इन लोगों को संगठित और असंगठित भी कहा जाता है, ऑर्गेनाइज्ड एंड नॉन ऑर्गेनाइज्ड भी कहा जाता है। यानी जो लोग नियमित रूप से कर्मचारी हैं वो संगठित हैं और जो अनियमित कर्मचारी हैं वो असंगठित हैं, यानी इधर उधर बिखरे हुए हैं जिन्हें साल के कुछ समय पर ही काम मिल पाता है। उसके बाद आप यहाँ पर आइए और ये देखिए सामाजिक सुरक्षा व्यवस्था में इनके लिए अच्छे कार्य किए जाएं मजदूरों के लिए, उसे सामाजिक सुरक्षा व्यवस्था कहा जाता है। बेरोजगारी किसे कहा जाता है, आपने काफ़ी ये नाम सुना भी होगा, आपको पता भी होगा कि कुछ लोग रोजगार तलाशते रहते हैं अन्य स्थानों पर जा जा करके, कुछ लोग शहरों में चले जाते हैं, वहाँ पर दफ्तरों और कारखानों में नौकरी की तलाश में लगे रहते हैं और उन्हें नौकरी नहीं मिलती है। तो वो व्यक्ति क्या है, यहाँ पर बेरोजगार है, हम उसे क्या कहेंगे, बेरोजगार है। उसकी जो क्षमता है कार्य करने की या उसने जितनी स्टडी कर रखी है उसके अनुसार उसे रोजगार नहीं मिलता है, तो हम उसे बेरोजगार कहते हैं सामान्य भाषा में। लेकिन एनएसएसओ ने इसे कैसे परिभाषित किया है, इस यह वह अवस्था है जिसमें व्यक्ति काम के अभाव के बिना काम के रह जाते हैं, यानी उनके पास काम नहीं होता और इस कारण से वो बिना काम के रह जाते हैं। वे कार्यरत व्यक्ति नहीं हैं, परंतु रोजगार कार्यालय, मध्यस्थ मित्रों, संबंधी आदि के माध्यम से रोजगारदाताओं को आवेदन दे करके या वर्तमान परिस्थितियों और प्रचलित मजदूरी दर पर काम करने की इच्छा प्रकट करके कार्य की तलाश करते हैं, लेकिन उन्हें काम नहीं मिलता है, तो ऐसे लोगों को अर्थशास्त्री बेरोजगार कहते हैं।
उन्हें हम क्या कहते हैं? बेरोजगार कहते हैं। और इसके लिए जो गणना करता है हमारे भारत में, उसका नाम है एन एस एस ओ, यानी राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन। हमारे इस तरह की चीज़ों को के आंकड़े इकट्ठे करता है, डेटा कलेक्ट करता है, ताकि इन्हें गिना जा सके और इनके लिए कुछ योजनाएँ सरकार बना सके। और हमारी अर्थव्यवस्था में यह एक बहुत बड़ी समस्या है बेरोजगारी की। कुछ श्रमिक जो होते हैं उन्हें काम मिलता है, लेकिन काम मिला हुआ दिखाई देता है, लेकिन वर्ष के कुछ महीनों में वो बेकार होते हैं, यानी कुछ ही महीने उन्हें कार्य मिलता है। यानी छुपी हुई बेरोजगारी भी हमारे यहाँ पाई जाती है। छुपी हुई बेरोजगारी कहा जाता है इसे। काम करते हुए दिखेगा लेकिन साल के कुछ मंथ्स में वो कार्य नहीं करता है और उसकी उत्पादन क्षमता उतनी नहीं होती है, उसकी जो कार्य में योगदान करने की क्षमता है, प्रच्छन्न बेरोजगारी हम इसे कहते हैं, वहाँ ये नहीं पाई जाती है। सरकार रोजगार सृजन की बात करें कि बेरोजगारी को दूर करने के लिए सरकार क्या प्रयास कर रही है, कैसे जो लोगों को है रोजगार के अवसर उपलब्ध करा रही है, तो इसके लिए एक अधिनियम बनाया गया 2005 में, जिसका नाम है रोजगार गारंटी अधिनियम। यह देश के ग्रामीण परिवार के जो सदस्य होते हैं, अकुशल श्रमिक होते हैं, यानी जो किसी कार्य में कुशल नहीं है, उनको 100 दिन की दिहाड़ी उपलब्ध कराने की गारंटी देता है कि 100 दिन तो आपको कार्य मिले ही मिलेगा, वर्ष में 100 दिन आपको कार्य दिया ही जाएगा। यानी कि जो अकुशल लोग हैं, जिनको कोई कार्य करना इतना अच्छे से नहीं आता, उनके लिए यह कार्यक्रम बनाया गया है, उनकी सहायता के लिए। इसके अलावा सरकार अनेक होटल, उद्योग और परिवहन कंपनियां भी चला रही है, जिससे डायरेक्ट रूप से इन्हें रोजगार दिया जा सके। सरकार की काफ़ी योजनाएं इसके लिए आती रहती हैं और ये जो मेन प्रोग्राम था जो मैंने आपको अभी बताया, ये ज़रूर इस तरह के जो है कार्य सरकार कर रही है। गरीबी निवारण के लिए भी सरकार कई कार्य चला रही है, जैसा कि फोर्थ चैप्टर में आपने देखा होगा। और इसे दूर करने के लिए, रेडिकेट करने के लिए, अनएम्प्लॉयमेंट जो है इसे दूर करने के लिए कई सारे प्रोग्राम चलाए जाते हैं। इस तरह के कार्यक्रम केवल रोजगार के लिए ही उपलब्ध नहीं कराए जाते, बल्कि इनके लिए प्राथमिक जन स्वास्थ्य है, प्राथमिक शिक्षा है, ग्रामीण क्षेत्रों में घर है या उन्हें पानी की सप्लाई है, लोगों की आय है, ये सब चीज़ें भी करने के लिए भी सरकार काफ़ी सहायता उपलब्ध कराती है। और इस तरह से बंजर भूमि के विकास के कार्य भी किए जाते हैं सरकार के द्वारा। अभी हम इसका कंक्लूजन की बात करें तो भारत की श्रम बल संरचना में काफ़ी परिवर्तन आ चुका है। सेवा क्षेत्र में नए रोजगार जो हैं वो आ रहे हैं। सर्विस सेक्टर जो है, यानी कि टर्सरी जो हमारा सेक्टर है, तीसरा क्षेत्र जो है जो डेवलप्ड होना चाहिए क्योंकि वही विकास की निशानी भी है, तो उसमें अवसरों का सेवन हो रहा, बढ़ रहा है, सृजन हो रहा है, लेकिन उस दर से नहीं हो रहा जो विकसित देशों में हो रहा है, वैसा नहीं हो रहा है। तो एक यहाँ पर हम ये बात ज़रूर करेंगे कि विदेशी जो कंपनियाँ हैं, बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ हैं, उनके मुकाबले हमारे लघु उद्योग जो है वो टिक नहीं पाते हैं। और यही कारण है कि हमारे लघु उद्योग जब सक्षम नहीं हैं तो हम कुछ जल्दी से डेवलपमेंट नहीं कर पा रहे हैं। आधुनिक कारखाने की परंपरागत अवधारणा जो है वो बदलती भी जा रही है, छोटे उद्योग आ रहे हैं लेकिन वो फिर भी बड़े उद्योगों के सामने नहीं टिक पाते हैं। विदेशी कंपनियां जो हैं उन्हें ख़त्म करने में जुटी रहती हैं क्योंकि वो उनके पास इतने साधन नहीं होते हैं और वो कंपटीशन में भी टिक नहीं पाते हैं, इसलिए पिछड़ जाते हैं। लेकिन फिर भी वो अपने आप को बनाए रखने की कोशिश करते हैं। भारतीय परिस्थितियों में उन्हें बनाए रखना, क्योंकि रोज़गार के अन्य साधन इतनी आसानी से उपलब्ध नहीं हो पाते हैं, इसलिए उन्हें कोशिश करनी पड़ती है कि वो उसी पर टिके रहें, जो उनका लघु उद्योग है उस पर कार्य करते रहें। आज का आपने देखा कि हमने इस चैप्टर में पढ़ा कि बेरोजगारी किस प्रकार से हमारे देश को प्रभावित कर रही है, किस प्रकार से महिलाएं घरों में कार्य कर रही हैं या पारिवारिक प्रेम से जो कार्य किया जा रहा है वो किस जीडीपी में शामिल नहीं किया जाता है, उसे हम राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं मानते हैं। हालांकि वो कार्य कर रही हैं, खेतों में भी काफ़ी महिलाएं कार्य करती हैं, घर में जो महिलाएं होती हैं खुद से जो श्रमिक होते हैं वो भी कार्य कर रहे होते हैं, तो उनकी जो है इनकम शामिल नहीं की जाती है। यहाँ पर आपको ये क्वेश्चन मैंने बोला था, आपको इसका जवाब देना है। इसके में इसमें आप देखिए कि आर्थिक क्रियाओं में लोग संलग्न हैं, यानी कि पैसे के लिए लोग कार्य कर रहे हैं और जीडीपी में योगदान कर रहे हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, श्रमिक कहते हैं। उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें लेबरर्स कहा जाता है। हमारे देश में ग्रामीण पुरुष जो हैं देश के श्रम बल का सबसे बड़ा वर्ग है। गांव में ज़्यादा श्रमिक पाए जाते हैं और भारत में जो कुल श्रम बल है उसका लगभग पाँच में से तीन लोग जो हैं कृषि से संबंधित हैं। और सरकार जो है देश का सबसे बड़ा औद्योगिक क्षेत्रक नियोक्ता है, औपचारिक क्षेत्रक नियोक्ता है, यानी औपचारिक क्षेत्रों में नौकरी देने वाली जो संस्था है वो हमारी सरकार है। और हमारे देश में ज़्यादातर प्रच्छन्न बेरोजगारी पाई जाती है, छुपी हुई बेरोजगारी पाई जाती है, जो बेरोजगारी का एक आम प्रकार है भारत में, यानी कुछ वर वर्ष, जो वर्ष हैं उसमें कुछ मंथ्स के लिए लोगों को कार्य मिलता है, कुछ मंथ्स के लिए लोग बेरोजगार रहते हैं, बेकार रहते हैं। भारत की श्रम बल की संरचना में काफ़ी परिवर्तन अभी आया है। हाल ही के वर्षों में टर्सरी सेक्टर का योगदान बढ़ा है, यानी सेवा क्षेत्र का योगदान बढ़ा है, और यानी इसे सेवा क्षेत्र में जॉब वाले जो लोग हैं वो बढ़े हैं, लेकिन उतना नहीं बढ़ पाए हैं जितना हमारे विकास हमारा होना चाहिए थे। विकास जो है इसी पर टिका हुआ है कि टर्सरी सेक्टर का योगदान जीडीपी में ज़्यादा हो। आज का हमारा चैप्टर हम यहीं पर समाप्त करते हैं। इसके डिटेल्स में, डिटेल्ड जो एक्सप्लेनेशन होगी उसमें हम किसी नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर इस पर चर्चा करेंगे। यदि आपको इसमें कोई डाउट्स हैं इस चैप्टर में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में उन्हें क्लियर करने की कोशिश करूँगी। और इसी तरह की हम एजुकेशन से संबंधित वीडियोस अपने चैनल पर लेकर के आते हैं, तो आप इस चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल बटन भी प्रेस कीजिए ताकि सभी चैप्टर्स के नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएं। अभी हमने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की जो सीरीज़ है वो भी चला रखी है। क्लास 9, 10, 11, 12 के सभी सब्जेक्ट्स के लिए हम आपके लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस लेकर के आते हैं। Thank you for watching.